हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त सेवक सिंह और आप देख रहे हो mister sewak mechanical channel। दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो है एसी के स्टेबलाइजर के बारे में। जो एसी का स्टेबलाइजर है, इसमें जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, जिसके कारण एसी का कंप्रेसर वगैरह भी ख़राब हो जाता है, वो है ओवर वोल्टेज। मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, जहाँ पर यहाँ पर हमने इसको वेरिएक के ऊपर लगाया है और मैं जहाँ पर जो वोल्टेज देता हूँ तो जैसे जैसे मैं यहाँ पर वोल्टेज देता हूँ तो आउटपुट वोल्टेज आप देखें कि 300 वोल्टेज तक जा चुका है। इसके अंदर जो रिले लगाई गई है वो दोनों रिले बिल्कुल भी काम नहीं कर रही। यही इसकी मेन प्रॉब्लम होती है किसी भी एसी वाले स्टेबलाइजर की। इसके लिए दो रिले लगाई गई है ऑटोमेशन के लिए और एक यह वाला सर्किट लगाया गया है। जैसे मैं इसको चेक करता हूँ वो मैं आपके साथ अभी शेयर कर रहा हूँ। बाकी जो इसकी calibration किस तरह से करनी है वो भी हम इसी वीडियो में ही देखेंगे। जब स्टेबलाइजर में इस तरह की प्रॉब्लम आए कि ये ज़्यादा आउटपुट निकाल रहा हो तो दोनों रिले उस समय ऑफ होती है, तो इसीलिए ये प्रॉब्लम आती है। सबसे पहले इसका जो ये वाला प्रीसेट है ये मुझे ख़राब लगता है, दोनों मैं प्रीसेट पहले चेंज करूँगा। इसका नंबर होता है फोर के सेवन, यानी पाँच के के आसपास यहाँ लगा सकते हो, दस के भी लगा सकते हो, दस के का। मैं यहाँ पर पाँच के के दो प्रीसेट लगा रहा हूँ, फाइव के। अब हम इसको मेन सप्लाई देकर देखते हैं और जैसे ही हमने इसको मेन सप्लाई दी तो इसकी जो रिले है वो ऑन ऑफ होने लगी है। ये मेन प्रॉब्लम यही प्रीसेट की थी। अब इसकी calibration कैसे करें? <clears throat> ऐसा स्टेबलाइजर में दो रिले लगी हुई है, तो जब भी आपने इसकी calibration कर ली है तो दोनों रिले आपकी ऑफ हो। एक इसमें इनपुट वाली है, एक इसमें आउटपुट वाली रिले है। इनपुट वाली रिले को ऑन सबसे पहले कराना है, उसके बाद इनपुट वाली, लेकिन उससे पहले दोनों रिले ऑफ होने चाहिए। तो मैं आपको यहाँ पर सीधा मीटर के ऊपर लेकर चलता हूँ।
जहाँ पर आप दोनों मीटर देखो, पहले ये इनपुट है, जहाँ पर आउटपुट है। अगर आपकी दोनों रिले ऑन होंगी तो इसमें जो आप जितनी इनपुट वोल्टेज दोगे उतनी जो आउटपुट वोल्टेज निकालेगा। देखना आपने, मैंने इसको 250 वोल्ट दी और ये 210 वोल्ट निकाल रहा है। तो हम इसकी जो वोल्टेज है वो कम कर देते हैं, क्योंकि ये 130 से अप होता है तो हम इसको तकरीबन 150 वोल्ट देते हैं और दोनों रिले को प्रीसेट से ऑफ करते हैं। और अभी दोनों रिले ऑफ है। अब हम क्या करेंगे कि जहाँ से वोल्टेज ज़्यादा करते चले जाएंगे डिमर से, कोई इसको डिमर बोलता है, कोई वेरियक। हाँ जी, अभी रिले ऑन हो रही है, इसको फिर ऑफ करें। अब जैसे ही जहाँ पर 250 वोल्ट होते हैं तो आपने क्या करना है कि जो मैंने आउटपुट वाली रिले बताई है आपको, उसको आपने ऑन करवा देना है। जो इनपुट वाली रिले है उसको ऑन कराएंगे तो वोल्टेज देखना आपने कितने कम रह जाते हैं। ये देखें एक सौ अस्सी नब्बे वोल्ट रह गए, जो कि बहुत कम है। हमको जहाँ पर 200 वोल्ट के करीब चाहिए, इसलिए हम इसको फिर से ऑफ करते हैं और आउटपुट वाली रिले को ऑन करवाते हैं। हाँ जी, अब ये 200 वोल्टेज आउटपुट निकाल रहा है। अब हम इसको क्या करेंगे, प्रीसेट को यही छोड़ देना है। उसके बाद स्टेबलाइजर को और थोड़ा सा डिमर को और वोल्टेज देने हैं ज़्यादा। डिमर से स्टेबलाइजर को और ज़्यादा वोल्ट देंगे, फिर हम वोल्टेज 250 तक ले जाएंगे। अब क्या है, हमने जो पहले आउटपुट वाली रिले को ऑन करवाया था उसको वैसे ही रहने देना है। अब जो हमारी इनपुट वाली रिले है इसको हमने ऑन करवा देना है। तो जैसे ही आप इसको ऑन करवाएंगे तो आपके जो वोल्टेज है वो 220 आउटपुट निकालेगा। अब आप calibration करके ये देखें, जैसे जैसे भी आप इसके वोल्टेज कम ज़्यादा करोगे तो ये वोल्टेज है जो 190 से 240 के बीच बीच रहेगी। यही इसकी calibration है। अब हमारा जो स्टेबलाइजर है ये बिल्कुल ओके हो चुका है। आज की दोस्तों हमारी वीडियो इतनी थी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू।